चलिए उन सूत्रों की ओर चलते हैं। जो पहला सूत्र है वो कहता है कि धन भाव का स्वामी अर्थात द्वितीय भाव का स्वामी नवम भाव में, धन भाव का स्वामी जन्म कुंडली के नवम भाव में हो, परंतु कैसा हो तो स्वनक्षत्र में हो, अपने नक्षत्र में हो, तो ऐसा जातक अपने जीवन काल में विशेष धन संग्रह करता है। तो वहीं दूसरा सूत्र कहता है कि यदि धन भाव का स्वामी ज्येष्ठा नक्षत्र में हो, ये बुध का नक्षत्र है, तो इस नक्षत्र में होने से भी जातक श्रेष्ठ धन संग्रहित करता है। एक और तीसरा सूत्र कहता है कि लग्न में देवगुरु बृहस्पति हो। आपने कालसर्प योग का नाम तो सुना होगा, कैसे बनता है? राहु और केतु के मध्य, साथ नहीं, मध्य सारे ग्रह हों। वैसे ही ये सूत्र है कि लग्न में शनिदेव हो और लग्न में देवगुरु बृहस्पति हो और शनिदेव के मध्य सारे ग्रह हों, अर्थात जहां भी शनिदेव बैठे हों वही बाउंड्री लाइन है। अब इसमें समसप्तक का कोई ये नहीं है कि एक दूसरे के आमने सामने देवगुरु बृहस्पति हों और उसमें सभी, उसके भीतर सभी ग्रह हों, बस इतना ही है कि बाउंड्री लाइन यही दोनों ग्रह रहेंगे, इनके बाहर कोई नहीं होगा। एक लग्न में देवगुरु और एक छोर शनिदेव और मध्य सारे ग्रह हों, तो यह भी महाधनवान बनाने वाला धन संग्राहक योग है। चौथा सूत्र कहता है कि लग्न के स्वामी की दृष्टि यदि धन भाव पर बन रही हो तो यह भी धन संग्राहक योग है। कहीं से भी लग्न का स्वामी धन भाव को देखे तो यह धन संग्रह कराने वाला योग है। और पांचवा सूत्र कहता है कि धनेश देवगुरु के नक्षत्र अर्थात पुनर्वसु, विशाखा या पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में हो तो ऐसी अवस्था में भी जातक निसंदेह अपने जीवन काल में धन संग्रहित करता है। अब धन संग्रहित करने में एक बात जरा ध्यान रखना होगा कि कई बार एक योग होता है कि जहां धन आया, जातक खूब धन अर्जित किया, कमाया, और इसके बाद उस धन का खूब अपने ऊपर उसने भोग किया, उस धन को खूब अपने ऊपर खर्च किया, आया और गया। यहां संग्राहक योग की चर्चा चल रही है, तो इसमें यह संभव है कि हो सकता है जातक थोड़ा कृपण भी हो, थोड़ा कंजूस प्रवृत्ति का भी हो, क्योंकि कई बार धन संग्रह करने में कृपणता भी आवश्यक होती है। तो यह संभव है कि ऐसा जातक कृपण हो, यह संभव है, परंतु धन संग्रह ऐसा जातक अवश्य करेगा।